नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Uttarakhandcrypto. तो दोस्तों स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। तो आपको तो मैंने पिछली वीडियो में बता दिया था NFT के बारे में, NFT क्या होती है, NFT कितनी महंगी बिक सकती है और क्या-क्या NFT के रूप में बिक सकता है, तो पूरी जानकारी मैंने उस वीडियो में दे दी थी। इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि आप कैसे NFT बना सकते हैं अपने मोबाइल से, वो भी घर बैठे, और उसे कहाँ बेच सकते हैं और कैसे खरीद सकते हैं। इस वीडियो में पूरा मैं आपको बताऊँगा NFT बाय एंड सेल के बारे में। तो वीडियो को पूरा का पूरा जरूर वॉच करना। उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon. तो बात कर लेते हैं, सबसे पहले आपको क्या चाहिए होगा NFT यहाँ पे सेल और बाय करने के लिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जाना है अपने प्ले स्टोर में, वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है ये वॉलेट मेटामास्क, ठीक है। तो ये होना आपका बहुत ज़रूरी है क्योंकि जितने भी ट्रांजैक्शन होंगे आपके वो मेटामास्क वॉलेट के थ्रू ही होंगे। तो आप ये प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं और मेरा डाउनलोड है, आप अपना इसे डाउनलोड कर लेना। सेकंड थिंग, जब आपको यहाँ पे ये डाउनलोड कर लेंगे, इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको क्या करना है, कर लेते हैं आप NFT बनाएंगे कैसे और किस में बनाएंगे। तो मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने मेरे पास मैं जो सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा हूँ, जो एप्लीकेशन मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका नाम है पिक्सल लैब ऐप करके एक एप्लीकेशन है, जहाँ पे आप अपनी फ़ोटो वोटो को एडिट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे से किया, आप किसी भी अदर ऐप में अपनी फ़ोटोज़ को एडिट करके यहाँ पे NFT create कर सकते हैं। तो मैंने भी एक NFT create की है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने क्या NFT create की है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्या किया है, मैंने उस, आ, उसी ऐप में यहाँ पे देखिए मैंने एलोन मस्क की बहुत सारी पिक मैंने यहाँ पे डाउनलोड करी, ये कम से कम डेढ़ से दो सौ पिक है। तो उन्हें मैंने क्या किया, एक एक फ्रेम में लगा दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत छोटा-छोटा करके आप यहाँ पे अगर देखेंगे बहुत सारी पिक्चर आपको यहाँ पे एक छोटे से फ्रेम में दिख जाएगी। तो मैंने इन्हें यहाँ पे एक साथ एक फ्रेम में करके यहाँ पे मैंने डाला। आप अपनी क्रिएटिविटी कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी यूनिक कर सकते हैं, जैसा मैंने किया है ये नहीं। अगर आप अच्छे खासे अगर ग्राफिक डिज़ाइनर हैं, कोई ग्राफिक्स में खेल के कुछ अच्छा बना सकते हैं या थ्री डी कुछ अच्छी एक इमेज बना सकते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। ये जस्ट मैंने एक एग्जांपल के लिए यहाँ पे ट्राई किया है, मैं कोई ऐसे NFT बना के बेचता नहीं हूँ, ये मेरा अभी फर्स्ट टाइम है। तो मैंने जस्ट एक एग्जाम्पल के लिए थोड़ा सा मैंने कुछ यूनिक भी करने के लिए मैंने ये ट्राई किया। तो आप भी यहाँ पे से कुछ भी कर सकते हैं, इस सॉफ्टवेयर में आके आप, आप भी NFT create कर सकते हैं। किसी भी अदर सॉफ्टवेयर को अगर आप यूज़ करते होंगे, किसी भी अदर ऐप को आप यूज़ कर सकते होंगे, वहाँ पे भी जाके आप NFT create कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से ये हमने NFT create किए। तो चलिए मैं अब आपको इसे वहाँ पे सेल करके दिखाता हूँ। मतलब सेल करने के लिए मैं यहाँ पे अपनी, अ, Opensea में इसे, अ, अपलोड करता हूँ। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, एक मार्केट है जहाँ पे ये सेल और बाय आप कर सकते हैं, अपने NFT को लिस्ट करके उसे बेच सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। तो उसका नाम है Opensea. आप गूगल में सर्च मारेंगे Opensea, जैसे मैंने मार रखा है, तो आपको यहाँ पे सर्च मार लेना है और इसे ओपन कर लेना है। तो मैंने इसे ओपन कर लिया अपने ब्राउज़र में, Opensea करके आपने देख लिया होगा। अब आपको क्या करना है, इसे डेस्कटॉप वर्जन में यहाँ पे खोल लेना है, इस Opensea मार्केट में जहाँ पे आ गए। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ये खुल गया है। यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको देखिए ऑटोमेटिकली आपके स्क्रीन में आ चुकी हैं जो जो NFT लोगों ने बेचने के लिए यहाँ पे लगाई हुई है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन आ रहे होंगे, क्रिएट और एक्सप्लोर और क्रिएट का। तो आपको क्या करना है, क्रिएट में क्लिक करना है यहाँ पे एक बार। तो आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए you need a Ethereum wallet to use OpenSea. OpenSea use करने के लिए आपको एक इथेरियम बेस्ड वॉलेट चाहिए होगा। तो जो मोस्ट पॉपुलर है आप यहाँ पे देख सकते हैं, पॉपुलर लिखा हुआ भी आ रहा है, वो है मेटामास्क। तो हमने मेटामास्क डाउनलोड किया, तो अब हमें क्या करना है, मेटामास्क में यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो हमें ये अपने मेटामास्क वॉलेट से कनेक्ट करने के लिए कहेगा। तो जैसे ही हमने मेटामास्क सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे अभी हमें परमिशन मांग रहा है यहाँ पे साइन इन करने के लिए, तो हमने यहाँ पे इसे साइन इन में क्लिक कर दिया है। अब ये हमारा वॉलेट कनेक्ट कर रहा है इस साइट के थ्रू। तो देखिए हमारा जो वॉलेट है वो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है Opensea जो प्लेटफॉर्म है उसके साथ। तो हम इसे अब यहाँ पे हमें ऑप्शन आ रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमें इमेज सेलेक्ट करनी है हम यहाँ पे क्लिक करके उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे आइटम नेम डालने के लिए आ रहा है, यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आइटम का नाम डालेंगे जो भी आप जिस, जिस नाम से इसे बेचना चाहते हैं। नीचे यहाँ पे देखिए आपका एक्सटर्नल लिंक के लिए आ रहा है, तो यहाँ पे इसके जो एक्सटर्नल लिंक अगर आपने कहीं पर इसे किसी वेबसाइट में से लिस्ट किया है या किसी कोई पेज बना रखा है इसका, तो आप यहाँ पे उसे वो चीज़ भी डाल सकते हैं डिटेल बाकी की, जो कि जो लोग देखना चाहें इसे वहाँ जाके भी देख सकते हैं। यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पे उसके बारे में बता सकते हैं कि आपने उसे कैसे बनाया है, क्यों वो इतनी खास है, क्यों इतनी यूनिक है। तो डिस्क्रिप्शन अच्छा होगा तो ऑब्वियसली आदमी आपकी NFT की ओर खिंचा हुआ आएगा, तो एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रहा है कलेक्शन का। तो कलेक्शन अगर जैसे मान लीजिए आपने पहली NFT डाली, उसके बाद अगर आप इसमें और डालते ऐड करना चाहते हैं तो कलेक्शन में आप उसे ऐड कर सकते हैं। बाकी जो NFT आप बाद में डालेंगे उन्हें भी अपने कलेक्शन में यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। बाकी नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं, ये सारे ऑप्शन आपके उतने वैल्यू नहीं, मैं आपको डायरेक्ट बता दे रहा हूँ, जो जो मेन है उस पर ही आप जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं सप्लाई ऑफ नंबर कर सकते हैं, जो कि आप जितना डाल सकते हैं यहाँ पे, इसकी जितनी कॉपी कर सकते हैं उतना हो सकता है। जैसे यहाँ पे वन है, बाकी यहाँ पे ब्लॉकचेन का आ गया है। ब्लॉकचेन यहाँ पे आपको जो सिलेक्ट करनी है, यहाँ पे देखिए आपको दो ब्लॉकचेन सेलेक्ट करने के लिए आएगा, एक इथेरियम है और दूसरा पॉलीगन है। तो आप इनमें से किसी भी एक ब्लॉकचेन में को यूज़ कर सकते हैं।
बाकी नीचे यहाँ पे आप जैसे ही ये सारी डिटेल भर लेंगे क्रिएट का ऑप्शन आएगा। तो चलिए मैं जल्दी से इस सारी डिटेल को भर देता हूँ, फिर आपको मैं दिखाता हूँ कि मैंने क्या-क्या लिखा है और क्या कैसे किया है इसे मैं और क्रिएट करके आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं हम अपने अकाउंट को सेट कर लेते हैं। अकाउंट कैसे सेट करना है, आप यहाँ पे थ्री डॉट में यहाँ पे जहाँ पे देख रहे हैं आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको नीचे ऑप्शन आएगा अकाउंट का, ये देख रहे हैं, आपको ये अकाउंट में क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल का ऑप्शन आएगा, तो आपको क्या करना है, प्रोफाइल में क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप प्रोफाइल में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको, आपको देखने के लिए मिल जाएगा अभी जो आपका नाम है अननेम्ड है, तो हम इसे अपनी प्रोफाइल को सेट कर लेते हैं, अपना नाम, अपना बैनर और वो सारी चीज़ें डाल लेते हैं जो जो इंपॉर्टेंट होती हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग का एक आप ऑप्शन दिखा रहा होगा, यहाँ पे ये आपको क्लिक कर लेना है यहाँ पे। तो जैसे ही आप सेटिंग के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका user name, bio, email address, नीचे आप देख सकते हैं लिंक जो आपके ट्विटर के लिंक है या इंस्टाग्राम के लिंक है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, इमेज और बैनर यहाँ पे डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं नाम से। यूज़र नेम आपको आप कुछ भी रख सकते हैं, तो मैं यहाँ पे अभी तक जो रखना चाह रहा हूँ, मैं रखना चाह रहा हूँ शार्क टैंक, क्योंकि मैं आजकल टीवी में देख रहा हूँ शार्क टैंक, तो उससे ज़्यादा बहुत इंप्रेस हूँ, तो मैं अपना नाम लिख देता हूँ यहाँ पे शार्क, नहीं मैं कैपिटल में लिखता हूँ इसे। तो यहाँ पे मैंने इसमें नाम रख लिया है इसका शार्क टैंक। तो आप भी अपने मन से कुछ भी यहाँ पे इसका नाम रख सकते हैं, नीचे बायो में लिख सकते हैं आप अपने बारे में। तो यहाँ पे भी मैं लिख नहीं रहा हूँ। ईमेल एड्रेस यहाँ पे सबमिट कर देते हैं, तो मैं ईमेल एड्रेस यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना ईमेल एड्रेस डाल दिया है। अब नीचे अगर आपको डालना है यहाँ पे लिंक अपने ट्विटर का या इंस्टाग्राम का आप डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रहा हूँ। तो नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे प्रोफाइल इमेज सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। अभी मैं सिलेक्ट वही कर लेता हूँ जो मैंने बनाई थी, मैंने ये इमेज बनाई थी तो मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे, और वही जो मैंने आपको इमेज दिखाई थी वही मैं बैनर में भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोनों इमेज यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर ली है, तो ये दोनों मेरी अपलोड हो रही हैं मेरे अकाउंट में। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपनी प्रोफाइल पिक भी डाल ली है और अपना प्रोफाइल बैनर भी डाल लिया। तो अब इसे मैं सेव कर लेता हूँ। तो अब मैं सेव के बटन में यहाँ पे क्लिक करूँगा, तो यहाँ पे देखिए that user name is already taken. तो यहाँ पे जो यूज़र नेम मैंने डाला ये ऑलरेडी लिया हुआ है, तो भी मेरे को इसे चेंज करना होगा, तो मैं इसे चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने नेम चेंज करा तो मेरा ये नेम चेंज हो चुका है। प्लीज़ चेक, यहाँ पे जो मेरा ईमेल एड्रेस है वहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे मेल गया होगा, तो मैं अब वहाँ पे जाऊँगा और इसे वेरीफाई करूँगा।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मुझे एक मेल आया हुआ है Opensea टीम की तरफ से, तो मैं इसे यहाँ पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है, तो यहाँ पे वेरीफाई ईमेल करके आ रहा है, तो जस्ट मुझे यहाँ पे क्लिक करना है वेरीफाई करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो ये दोबारा मुझे वहीं पर वेरीफाई करने के लिए ले जाएगा। तो देख सकते हैं your email has been verified. तो यहाँ पे मेरा ईमेल एड्रेस वेरीफाई हो गया है, तो मेरे को बैक टू Opensea में चले जाना है। तो आप भी ऐसे ही करें और आपका ईमेल एड्रेस वेरीफाई हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रोफाइल सक्सेसफुली अपडेटेड, मेरी प्रोफाइल यहाँ पे अपडेट हो चुकी है और मेरा यहाँ पे अकाउंट क्रिएट हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये पिक्चर अपलोड कर दी है, मैंने यहाँ पे इसका नेम रख दिया है एलोन मस्क लाइफ 180। तो इसमें 180 पिक्चर्स हैं एलोन मस्क की, तो मैंने इसे ये नाम दे दिया है। नीचे थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन डाल दिया है इसके बारे में। यहाँ पे बाकी चीज़ें मैंने डाली नहीं है। अब मैं यहाँ पे सीधे यहाँ पे इथेरियम मैंने सेलेक्ट कर रखा है और ये क्रिएट के उसमें मैं बटन दबा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्रिएट के उसमें मैं एक क्लिक कर दूँगा। तो देखिए प्लीज़ वेट यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, वेट करने के लिए यहाँ पे हमसे कहा जा रहा है, तो हम वेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी NFT create हो चुकी है, मेरी NFT यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं you create Elon Musk life 180। तो यहाँ पे मेरी ये क्रिएट हो सकती है, आ, यहाँ पे मेरी ये NFT create हो चुकी है और यहाँ से मैं इसे कहीं पर भी शेयर कर सकता हूँ। तो बहुत ही सिंपल है, आप लोग समझ गए होंगे किस तरह से ये करना है। अगर आपको अभी भी कुछ समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट कर देना, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करके आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी उसे सॉल्व कर दूंगा। तो आगे चलते हैं और देखते हैं कि इसमें हम और क्या-क्या कर सकते हैं। अभी जैसे इसका प्राइस हमने डाला नहीं है तो हम वो कहाँ से डालेंगे वो मैं आपको बताता हूँ, तो वीडियो को देखते रहें। तो जैसे ही आप NFT create कर देते हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सेल का। तो मेन अब जब सेल करना है, आप यहीं पर जब सेल में क्लिक करेंगे तभी ये सेल होगी। तो यहाँ पे सेल में क्लिक करते हैं हम, सेल में क्लिक करा। अब यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, अगर आप देखेंगे तो फिक्स प्राइस में अगर आपको सेल करना है तो आप फिक्स प्राइस में करके करेंगे, और अगर टाइमली टाइम्ड ऑक्शन में करना है, जैसे ऑक्शन बोली लगेगी आपकी, जो सबसे ज़्यादा बोली लगाएगा उसको यहाँ पे आ, ये NFT मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप अमाउंट सेट कर सकते हैं कि कितने से बोली स्टार्ट होनी चाहिए और कितने दिन बाद। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे सात दिन है, सात दिन को आप बढ़ा सकते हैं, सात दिन से ज़्यादा कर सकते हैं। उतने दिन में जो सबसे हाईएस्ट बोली लगाएगा उसको ये आपकी NFT चले जाएगी। सिंपल सी प्रोसेस है, बट मैं फिक्स प्राइस में कर लेता हूँ। तो यहाँ पे फिक्स प्राइस है और इथेरियम में अगर सेल कर रहे हैं तो यहाँ पे कितने इथेरियम में मेरे को ये सेल करनी है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ऐसे ही फोर्टी फाइव।
तो 45 इथेरियम बहुत होता है, तो बट मैं ऐसे ही डाल दे रहा हूँ, देखी रहेगी। तो 45 मैंने इथेरियम डाल दिया है और यहाँ पे मेरे को सिर्फ क्लिक करना है कंप्लीट लिस्टिंग पे। बट यहाँ पे जो आपको फ़ीस पे करनी है 2.5% पे करनी है। यहाँ पे ये आपको जब ये आपकी सेल होगी तो इतनी फ़ीस आपके उसमें कट हो जाएगी, आपके उसमें से डिडक्ट हो जाएगी इतनी फ़ीस 2.5%। तो मैं यहाँ पे कंप्लीट लिस्टिंग में यहाँ पे क्लिक करता हूँ। तो ये मैंने कंप्लीट लिस्टिंग में यहाँ पे क्लिक कर दिया है। ये दोबारा से कुछ प्रोसेसिंग कर रहा है। तो यहाँ पे मेरे को ये लिखा हुआ आ रखा है कि आपको अनलॉक करना है currency, submit transaction with wallet. तो यहाँ पे मेरे को अनलॉक कर देना है वंस। तो यहाँ पे मैंने एक ही मेरे से कंफर्मेशन मांग रहा है साइन अप की, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ। तो यहाँ पे भी आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे जैसे ही आपने साइन इन करा तो ये अनलॉकिंग करेंसी को अनलॉक कर रहा है। तो वेट करते हैं, थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा। तो देखिए यहाँ पे ये अनलॉक हो चुका है। तो अब यहाँ पे हमें कंटिन्यू वॉलेट पे करना है। तो हमने यहाँ पे साइन में दोबारा से क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे दोबारा से इसने एक, एक और यहाँ पे हमें ऑथराइजेशन मांगा है, तो हम इसे साइन इन कर देंगे फिर से। तो यहाँ पे सेकंड स्टेप यहाँ पे देखिए, अब देखिए your NFT is listed, ये मेरी NFT लिस्ट भी हो गई है। तो बहुत ही सिंपल है यहाँ पे आपको NFT यहाँ पे क्रिएट करना। आपने देख लिया होगा कितने आसानी से मेरी NFT लिस्ट हो चुकी है। अब आप ये खुद जाके भी देख सकते हैं, Opensea में जाके अगर आप मेरी NFT के बारे में सर्च मारेंगे तो मेरी आप NFT यहाँ पे देख सकते हैं। लिंक मैं नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके भी इसे डायरेक्ट देख सकते हैं मेरी NFT को Opensea के अंदर। तो बहुत ही सिंपल है यहाँ पे इसे बनाना। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये तो मैंने अपनी ऐसे ही NFT डाली, आप अपनी अच्छी अच्छी आर्ट जो आप बना सकते हैं, कुछ अच्छी ये यूनिक चीज़ें आप अपनी जो डाल सकते हैं, आप भी यहाँ पे सेल कर सकते हैं। क्या पता कोई किस्मत से आपकी NFT किसी को पसंद आ गई और वो ख़रीद ले। एक अच्छे नाम के साथ, एक अच्छे डिस्क्रिप्शन के साथ अगर आप यहाँ पे डालेंगे तो घर बैठे आप बहुत ही अच्छी अर्निंग कर सकते हैं NFT को सेल करके, और बाई भी कर सकते हैं आप इसी सेम प्लेटफॉर्म से आप इसे बाई भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी, आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से आपको NFT खरीदनी या सेल करनी कैसे है। तो अगर आपको कुछ भी अगर नहीं समझ में आया तो आप नीचे कमेंट करके क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं उसका आंसर कर दूंगा। तो इसी के साथ ये वीडियो को मैं यहाँ पे एंड करता हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। अगर आपको ये समझ में आया होगा इस बारे में तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ताकि सारे लोग को इसके बारे में अवेयर हो पाएँ NFT के बारे में कि किस तरह से NFT भी एक अच्छा यहाँ पे आजकल ट्रेंड चल रहा है जहाँ से आप अर्निंग कर सकते हैं एक अच्छी खासी। तो इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thanks for watching.